Hello everyone, welcome to my YouTube channel Fav Education. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे english word meaning, यानी हम सब अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो भी वाक्यों को हिंदी में यूज़ करते हैं, तो जब हम उनको इंग्लिश में बोलना चाहेंगे तो उन वाक्यों के जो छोटे-छोटे शब्द होते हैं उन शब्दों को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो उन शब्दों की इंग्लिश जानने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है इंग्लिश बोलने के लिए इंग्लिश की word meaning. जितना ज़्यादा आपको word meaning आएगी उतनी अच्छे से आप इंग्लिश बोलना सीख पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर कोई आपसे पूछता है क्या टटोल रहे हो, तो अब टटोलना की इंग्लिश आपको पता होना चाहिए। जब आपको टटोलना की इंग्लिश पता होगी, चिढ़ना की इंग्लिश पता होगी, इसी तरह के और भी बहुत सारे वर्ड्स की इंग्लिश पता होगी, तभी आप इंग्लिश बोलना सीख पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। डॉजी, डॉजी मतलब काम चोर। देखिए, इन वर्डों को जब आप सीख रहे हैं ना तो बिल्कुल ध्यान से सीखिए और अपने डेली लाइफ में इन वर्ड्स का, इन शब्दों का प्रयोग कीजिए, यूज़ कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको अच्छी spoken english बोलनी आएगी। आप ये सोचिए कि हम एक बार पूरी इंग्लिश सीख जाएं फिर इंग्लिश बोलना शुरू करें, कहीं बीच में अटके नहीं, तो this is impossible. ये किसी के साथ नहीं हुआ तो आपके साथ कैसे होगा। आप भी जितनी भी इंग्लिश जानते हैं उतना बोलिए। जहाँ पे गलती होगी सामने वाला या तो बता देगा, नहीं तो आप सीख जाएंगे कि इसका मतलब क्या होता है। और बहुत सी चीज़ें बोलते बोलते भी आ जाती है। यहाँ तक कि जितने भी इंडियंस हैं, बहुत से लोगों को हर वर्ड की इंग्लिश नहीं पता होती या हिंदी नहीं पता होती। Rahul is a dodgy employee. Rahul एक कामचोर कर्मचारी है। Rahul is a dodgy employee. Rahul एक कामचोर कर्मचारी है। पॉसेसिव, पॉसेसिव का मतलब होता है मालिकाना या किसी के साथ नहीं बांटना। Rohit is possessive for his bike. Rohit अपनी बाइक के लिए बहुत पॉसेसिव है, मतलब वो अपनी बाइक किसी को नहीं देना चाहता है। Rohit is possessive for his bike. Rohit अपनी बाइक के लिए बहुत पॉजेसिव है। इरिटेट, इरिटेट मतलब चिढ़ना या परेशान होना।
इरिटेट, इरिटेट मतलब होता है चिढ़ना या परेशान होना। तो अगर आपको कोई चिढ़ रहा है, परेशान हो रहा है या आप किसी को इरिटेट कर रहे हैं तो उसके एग्जाम्पल सेंटेंस हैं, प्लीज़ डोंट इरिटेट अदर्स, कृपया दूसरों को परेशान ना करें। कनार्ड, कनार्ड मतलब बेबुनियाद खबर या अफवाह। कनार्ड, कनार्ड मतलब बेबुनियाद खबर या अफवाह, फेक न्यूज़ भी जिसको बोलते हैं। People spread canard about various things, लोग कई चीज़ों के बारे में अफवाह फैलाते हैं। लोग कई चीज़ों के बारे में अफवाह फैलाते हैं। People spread canard about various things, various things मतलब कई चीज़ों के बारे में। लोग कई चीज़ों के बारे में अफवाह फैलाते हैं। तो कैनार्ड भी यूज़ कर सकते हैं, फेक न्यूज़ भी बोल सकते हैं। आई वॉश, आई वॉश मतलब बहाना। आई वॉश, आई वॉश मतलब क्या होता है? बहाना। अब बहाना की इंग्लिश और भी होती हैं। जब आप किसी भी वर्ड के सिनोनिम्स और एंटोनिम्स पढ़ेंगे, अब बहुत जल्दी मैं अपने चैनल पर सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के भी वीडियोस लाने वाला हूँ। It's just a matter of eyewash, ये सिर्फ एक बहाना है। एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट मतलब मुक्त करें या छूट। एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट मतलब मुक्त करें या छूट। Some students are exempt from certain exams, कुछ छात्रों को कुछ परीक्षाओं से छूट दी गई है। Some students are exempt from certain exams, कुछ छात्रों को कुछ परीक्षाओं से छूट दी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोग ये जान लीजिए कि हिंदी के किसी भी शब्द का इंग्लिश में एक वर्ड नहीं होता, एक ही शब्द की कई अलग-अलग इंग्लिश होती है जिसको हम सिनोनिम्स भी बोलते हैं। हार्डली, हार्डली मतलब मुश्किल से। I hardly know to cook, मैं शायद ही खाना बनाना जानता हूँ। एज इफ, जैसे कि। He treats me as if I am his enemy, वो मेरे साथ ऐसा व्यवहार करता है जैसे कि मैं उसका दुश्मन हूँ। टैक्टफुली मतलब चतुराई या कुशलता। टैक्टफुली मतलब चतुराई या कुशलता। तो word meaning आना बहुत ज़रूरी। देखिए जितने भी मैं एग्जाम्पल sentences बता रहा हूँ सब में मेन वर्ड क्या है, जो उसके एक बात बोली गई है। He handles his wife tactfully. वो अपनी पत्नी की चतुराई से संभालता है, वो अपनी पत्नी को चतुराई से संभालता है। स्टबर्न, स्टबर्न मतलब होता है जिद्दी। Rahul is a stubborn child. Rahul एक जिद्दी बच्चा है। रिडिकुलस, रिडिकुलस मीन्स बकवास। अब रिडिकुलस का सिनोनिम्स होता है nonsense. That was a ridiculous idea. यह एक बकवास विचार है। क्रॉल, क्रॉल मतलब धीरे धीरे चलना या रेंगना। The car, sorry, my car was crawling in the traffic. मेरी गाड़ी ट्रैफिक में रेंग रही थी। My car was crawling in the traffic. Tempt, tempt मतलब होता है लुभाना। Chocolate always tempts me. Chocolate हमेशा मुझे लुभाता है। पास बाई मतलब होता है के पास से निकला। The doctor passed by me before some time. Doctor कुछ समय पहले मेरे पास से निकला। नीडल्स, नीडलेस, नीडलेस मतलब अनावश्यक या कहने की ज़रूरत नहीं। नीडलेस मतलब होता है कहने की ज़रूरत नहीं। It is needless to say that he is mad. यह कहने की ज़रूरत नहीं है कि वो पागल है। इन्हांस, इन्हेंस मतलब बेहतर बनाना। इन्हेंस योर वर्क, अपने काम को बेहतर बनाएं। ओवरकास्ट मतलब घने बादल। ओवरकास्ट का मतलब होता है घने बादल।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें और अच्छा सा कमेंट कर दें मेरे लिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर दें, जिससे आगे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे। The sky is overcast, आकाश में घने बादल हैं। कॉम्प्लीमेंट मतलब प्रशंसा, कॉम्प्लीमेंट मतलब होता है प्रशंसा। उसने मेरी प्रशंसा की। इसकी इंग्लिश आप सब हमें कमेंट करके बताएं। Compliment always makes me happy, तारीफ मुझे हमेशा खुश करती है। Compliment always makes me happy, तारीफ मुझे हमेशा खुश करती है। Compliment always makes me happy, तारीफ मुझे हमेशा खुश करती है। बम्पी, बम्पी मतलब ऊबड़ खाबड़। Road to my office is bumpy, मेरे कार्यालय की सड़क ऊबड़ खाबड़ है। Road to my office is bumpy. Material, materialise मतलब अमल में लाना। मैटेरियलाइज अमल में लाना। It's better to materialise your plan, अपनी योजना को अमल में लाना बेहतर है। Materialise, it's better to materialise your plan. Materialise your plan, अपनी योजना को अमल में लाना बेहतर है। Materialise your plan, it's better to materialise your plan, अपनी योजना को अमल में लाना बेहतर है। शटर, शटर मतलब चकनाचूर। My all hopes are shattered, मेरी सारी उम्मीदें चकनाचूर हो गई हैं। My all hopes are shattered, मेरी सारी उम्मीदें चकनाचूर हो गई हैं। फंबल, फंबल मतलब गड़बड़ कर देना या अटकना। फंबल, फंबल मतलब होता है गड़बड़ कर देना या अटकना।
उसने सब कुछ गड़बड़ कर दिया। इसकी इंग्लिश अगर आप सब बनाएंगे तो क्या बनाएंगे, हमें कमेंट करके बताइए। एग्जाम्पल सेंटेंस है, do not fumble while talking. बातें करते समय अटकना नहीं। स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ मतलब होता है शक्ति या ताकत। The strength to fight disease is good. बीमारी से लड़ने की ताकत अच्छी है। एक्सएग्रेट, बढ़ा चढ़ाकर बताना। एक्सएग्रेट मतलब बढ़ा चढ़ाकर, एक्सएग्रेट मतलब होता है बढ़ा चढ़ाकर बताना। नेवर एक्सएग्रेट योर प्लान. अपनी योजना को कभी बढ़ा चढ़ाकर पेश ना करें या फिर अपनी योजना को कभी बढ़ा चढ़ाकर ना बताएं। Never exaggerate your plan. Never exaggerate, exaggerate your plan. Elongate, elongate मतलब होता है बढ़ाना। एलोंगेट, एलोंगेट का मतलब होता है बढ़ाना। Why are you elongating the argument? आप तर्क को क्यों बढ़ा रहे हैं? Why are you elongating the argument? आप तर्क को क्यों बढ़ा रहे हैं? Thanks for.